हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं सब ठीक ठाक होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। और देखिए हम तीनों अभी पैदल ही रास्ता लगे हुए हैं क्योंकि हमें गाड़ी नहीं मिली। मैं, मेरी जिठानी और उनकी बुआ, हम तीनों ना उनकी बड़ी बुआ के वहाँ गए थे, मेरी जिठानी के मतलब, तो हमको गाड़ी नहीं मिली, बस पैदल रास्ता लग गए हैं। और यहाँ पे लोगों ने एक डिग्गी, डिग्गी बोलते हैं इसको, उसमें पॉलीथीन बिछा के पानी भर के मत्स्य पालन कर रखा है, मतलब जो फ़िश पालते हैं ना वही। तो हमको गाड़ी नहीं मिली, हम चलते रहे थे और गाड़ी का मतलब इन वेट नहीं कर रहे थे, चलते रहे थे हम कहीं ना कहीं तो गाड़ी हमको मिल ही जाएगी करके, लेकिन गाड़ी नहीं मिली तो हम और आगे निकल गए थे। यहाँ देखिए पुल क्रॉस करके हम फिर दूसरी रोड है वहाँ पहुँच गए थे।
तो गाड़ी नहीं मिली है, देखा होगा आपने, पैदल आए हैं, अभी देखते हैं मिलती है नहीं मिलती है। और दोपहर का दो बज गया है चलते चलते, है ना। देखते हैं फिर कब मिल, मिलती है गाड़ी।
ये ब्लॉग बनाने
तो अभी गाड़ी नहीं मिली है तो ये नमकीन का पैकेट मिला है, इसको खाते हैं। तो वो जिठानी और वो पीछे बुआ, हम सब चल रहे हैं पैदल, देखते हैं कब गाड़ी मिलती है। हाय राम जी, जो भी होगा फिर देखते हैं। आवाज़ें तो आ रही हैं, गाड़ियाँ रुक नहीं रही है, मतलब ना सब गाड़ियाँ भरी हुई आई तो हमारे सीट नहीं है उनके लिए।
नहीं।
थकाई लग गई अब तो। वो तो थोड़ा स्वेटर भी गर्म हो गया यार।
ये तो बैग क्या जा रहे हैं वो मखा क्या और वो ना बिस्कुट बिस्कुट ना।
एक गाड़ी आई देखो यार, नहीं आ रही।
वो तो बैग क्या लाई गई
तो देखते हैं फिर गाड़ी का क्या होता है, हैं? तब तक थोड़ा ऐसे चलते हैं।
हम लोग घर पहुँच गए थे करीबन सवा तीन बजे और आते मैंने फटाफट लाइव ली और मतलब लाइव गई मैं, और मैं लाइव लेती हूँ रोज़ शाम को तीन से चार बजे, तीन से पाँच या कभी साढ़े चार हो जाता है, लेकिन जहाँ तक रहता है इसमें एक घंटे की लाइव रहती है मेरी। तो आप मेरे ब्लॉग देखते हैं तो लाइव भी ज्वाइन ज़रूर करिएगा, है ना। और अब लग गई भूख, क्योंकि वहाँ खाना पानी तक नहीं पिया, क्योंकि वो होता है सूतक में तो कहीं खाना होता नहीं, सभी को पता है और मानते हैं सभी जगह सूतक को, तो इसलिए नहीं खाया। और फटाफट रोटी सेकती हूँ, शाम का साढ़े चार हो गया है। और ठीक है, फिर पहले खाना वाना खा लेती हूँ और फिर मिलती हूँ आपसे बाद में। तो गुड मॉर्निंग। और कल शाम के बाद से मैंने कोई वीडियो नहीं बनाया क्योंकि मेरे सर में कल तक दर्द हो गया था। तो और अभी सुबह के बज रहे देखिए आठ, आठ बज रहे हैं और यहाँ पे बना रही हूँ मैं चाय। कहाँ गई ये है, अब इसे मतलब पानी उबालने के लिए रखा, अभी चाय बनाई नहीं है।
और आज दिन में सोच रही हूँ कि झोली भात बना दूँ। झोली भात मतलब कढ़ी और चावल, है ना। देखते हैं फिर क्या होता है। तो उससे पहले तो फटाफट पहले चाय बना लेती हूँ। और बच्चे सोए हैं आराम से क्योंकि संडे है।
तो चाय वाय पीने के बाद मैंने यहाँ पे बेसन के पकौड़े बनाने के लिए यहाँ पे बेसन निकाले है। और ये वीडियो ना मेरा सैटरडे और संडे दो दिन का है। और आज देखिए आज है आ, मतलब जब ये आप तक पहुँचेगा ना, मैं अभी जब एडिट कर रही हूँ इसको तो बृहस्पतिवार है, आपके साथ आपके पास बृहस्पतिवार को पहुँचेगा। तो बस बेसन में मैंने बेसन को ना मैं जब लाती हूँ तो छान छून के डब्बे में रख लेती हूँ, तो वही करके रख लिया था। और बस इसमें फिर धनिया, हल्दी, नमक मिला के इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो पहले सोची थी इसमें कुछ नहीं डालूँ, लेकिन बाद में ना मेरे को छोटा टुकड़ा प्याज का दिख गया था, टुकड़ा क्या दाना, छोटा दाना ही था, मैंने बोला इसको डाल देती हूँ। और ज़्यादा मैंने आलू प्याज में बाकी कुछ नहीं मिला है, तो बस फटाफट से यहाँ पे तल दिए थे मैंने पकौड़े। तो चलिए ठीक है, फिर आप बने रहिए vlog में। यहाँ पे बेसन के पकौड़े बना के रख दिए हैं और जो डोंगे में बेसन खोला था उसमें मट्ठा डाल दिया, लेकिन उसमें मैं झोली नहीं बनाई थी, वो मैंने एक घंटे बाद बनाई थी। तो बस मैंने खाली मट्ठा ही मट्ठा डाल के रख दिया था भगोने में। और बाद में फिर देखिए अभी झोली बना दी तो उसमें मैंने डाला था सरसों का तेल, जीरा और मतलब क्या होता है पाँच फ़ोरन, हाँ हाँ पाँच फ़ोरन का तड़का दिया था झोली में। और जो मट्ठे का घोल बना के रखा था बस उसको डाल दिया था, उसको थोड़ा सा मिक्स किया ताकि ना गांठें ना पड़ जाएँ करके। और फिर डाल दिया था उसमें हल्दी, धनिया और नमक, और कुछ भी नहीं डाला था। और उसमें बाद में मैं तड़का लगाया था, मतलब मैंने घी, जीरा और हींग और क्या होता है वो साबुत लाल मिर्चा का, और उसका मैंने तड़का दे दिया था बाद में इसमें। और जो आप घी देखेंगे ना अभी इतना जल के इतना काला हो रखा है, देखिए आपको दिख रहा होगा ना, क्योंकि बेटी ना जिस डब्बे में घी था उसको पूरा गैस में रख दिया था और तो डब्बा भी जल गया और घी भी जल के ऐसा हो गया। तो बस यहाँ पे देखिए मैं तड़का दे दिया है इसमें। लेकिन जब मैं तड़का दे रही थी ना तब मैं जो पकौड़े मैंने बनाए थे मैंने कढ़ी में डालना भूल गई थी, और बाद में डाले मैंने, फिर बाद में याद आया तड़का तो मैंने कढ़ी में दे दिया झोली में करके, लेकिन पकौड़े डालना भूल गई थी, तो इसे अब बाद में डाल दिए थे, लेकिन अच्छे हो गए थे, फिर भी सॉफ्ट हो ही गए थे। खाना खाने से दस पंद्रह मिनट पहले मैं डुबा दिए थे झोली में। तो बस यहाँ पे खाना खाने के बाद देखिए मेरा सूट आ गया था पार्सल, तो बस एक सिंपल सा सूट मंगाया था और अच्छा लग रहा है। तो आप लोगों को कैसा लग रहा है? मेरे को तो अच्छा लग रहा है, आप लोग बताइए आपको कैसा लग रहा है। और बस इसके साथ व्लॉग की एंडिंग भी करती हूँ। और आज का व्लॉग आपको मेरा कैसा लगा ज़रूर बताइए। तो मिलते हैं किसी और नेक्स्ट व्लॉग में, और तब तक के लिए बाय।